दोस्त अगर ये वीडियो देखने के बाद तुमारे अंदर आग न लगे तो फिर मेरे चल को अन सबस्क्राइब कर लेगा क्योंकि फिर यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी वीडियो देखने का तुमारे लिए कोई मतलब नहीं बचेगा और अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आप थोड़ा सा भी इंस्पायर हो जाए थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिले और लगे कि आप तो यार कुछ ना कुछ फोड़ के ही रहेंगे तो फिर लाइक करने जाए तो भई बात यूट्यूब में ग्रो करने की हो या फिर जिन्दगी में ग्रो करने की हो आपका मोटिवेशन हमेशा बना होना चाहिए और मोटिवेशन मिलता कैसे जब हम किसी से इंस्पायर होते है चलिए मेरी कहानी आपके सामने बताता हूँ मेरे बहुत सारे सपने पू चोटे चोटे सपनों की बात करते हैं देखे 2016 में एक मोबाइल 8000 के मोबाइल से जब मैंने अपना चैनल शुरू किया तो मुझे लगता था कि यार मैं 10-20,000 रुपे महीने तो कमा ही लोगा और सच बतारों दोस्तों 7 महीने तक कुछ कमाया नहीं था लेकिन फिर भी मेरा करनी थी और या फिर मुझे आपके लिए वीडियो बनाने थी तो मैंने चुना यूट्यूब को और वीडियो बनाने को मोबाइल से वीडियो बनाता रहा आठवे महीने में पहली पेमेंट आ गई घर की अगर बात करते मैंने आज तक मेरा घर कभी भी नहीं दिखाया कैमर प्रमोशन नहीं कराया किसी से आज कल नए यूट्यूबर आते ना हमारा प्रमोशन कर दो तब ही हम सफल हो जाएंगे मेरे भाई एक चीज हमेशा ध्यान दखना कि जो पहचान से आपको काम मिलेगा वो कुछ टाइम चलेगा और जो काम से पहचान मिलेगी वो जिंदेगी बर चलेगी तो यार काम से पहचान बनानी थी इसलिए सब कुछ नहीं किया और वो घर का वीडियो आज भी रखाया नहीं चाहिए थी सिंपैती नहीं दिखाया 42 स्क्वाइर यार का एक छोटा सा घर जिसमें हम लोग 5 फैमिली मेंबर रहते थे ओनली टू कमरे थे और वो कमरे भी बिल्कुल जरजर इस्तिती में थे तब एक सपना सोथ देखा था कि भाई मेरे को एक घर बनाना है कितने गज का 100 स्क्वैर यार्ड का ऑगा behAK बनाना है नो सो स्क्वैर फिट का घर बनाने का सपना था कि यह बना लू बस तक मैं यूट्व को नहीं जानता था मुझे पता नहीं था YouTube का वाई क्या होता है लेकिन जब मैंने YouTube के काम स्टार्ट किया उसी मोबाइल से थोड़े दिनों के बाद मैंने नया मुबाइल भी ले लिया उसके बाद धीरे-धीरे इस्टूडियो बनाया आज मैंने यह फ्लैट लिया वो घर अभी भी भी है जा मेरी मदर वाग पिट 100 इस्प्यार का एक घर बनाना है और YouTube को मैं थैंक यू बोलता हूं और आप सभी को थैंक यू बोलता हूं मैंने जितनी भी महनत करी आप सबको पता है कभी छुटी नहीं करी लगातार में वीडियो अपलोड करता हूं यह जरूरी नहीं है जरूरी यह है कि मैं लगाता में इंप्रूव करता रहा करता हूं और YouTube में यही चाहिए मोटिवेशन बना के रखा मैंने और आज फाइनली मैं 900 स्क्वार फिट नहीं 800 स्क्वार फिट नहीं बलकि बहुत बड़ा करेब 200 स्क्वार यार्ड का घर बना रहा हूं लगबग 2100 स्क्वार फिट का एक बड़ गर बनेगा क्योंकि काम तो यही करना है तो काम यवी क्वालिटी और आने वाली है तो यह एक बीगेस्ट ड््रीम था मेरा जो मैंने कभी स्कूल टाइम में सोचा था जब मैं इसकूल में पढ़ता था एक छोटे से घर में रहता था तब तब सोचा था मैंने और जिस दिन अभी आप खड़े हो, आपको मैं इस रबड के एक जम्पल से समझाता हूँ, ये रबड एक flexible रबड है, हमारी बोडी जो वगवान ने दिये, वो भी flexible है, तो आप यहाँ हो, यहाँ अगर आपको जाना है, तो आपको stretch करना पड़ेगा, और stretch करने पर जोर पड़ता है, तो जोर आपको भी अपने दिमाग पर डालना पड़ेगा, अपने आपको stretch करना पड़ेगा, थोड़ा बाहर निकलना पड़ेगा, बस, फिर आप success 100% हो जाएंगे, एक चीज़ ध्यान रखना, अचानक से stretch मत कर देना, अचानक से सारा load मत देना, सब कुछ एक साथ मत करना, क् अगर मैं इस रबड को बहुत तेजी सचानक खीचूँगा, तो ये टूट जाएगा, यानि passion के साथ, patience, धैर्ये बहुत जरूर ये, अगर आप अपने passion को follow कर रहे हैं, तो धैर्ये के साथ करें, एक दिन आपको सफलता जरूर मिलेगी, और ये वीडियो पसंद आई, like करक यार, चाल को subscribe पर देना, मैं आपको YouTube टिप्स भी देता रहूँगा, और ऐसे motivation भी देता रहूँगा, चलिए यार, दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए topic के साथ, तब तक के लिए, जैहिन,